एक कार को दो घंटे लग रहे हैं एक डिस्टिनेशन पर पहुंचने यानकि एक जगा पर पहुंचने के लिए और स्पीड वो कितने यूज़ कर रहा है? 60 किलोमेटर पर आवर अगर वो 80 किलोमेटर पर आवर पर चलता है तो number of time उसे कितना लगेगा या फिर number of hours उसे कितने लगेंगे उस अपनी destination पर पहुंचने के लिए चलिए करता है इनवर्सली प्रपोर्शनल होगा, speed और timing राइट क्योंकि हमने क्या कर रहा? speed increase कर दिया तो time क्या हो जाएगा? degrees हो जाएगा चलिए लिखता है, speed और यह क्या होगा? time ठीक है, पहले speed कितने थी? 60 किलोमेटर पर आवर, timing कितना लगग रहा था? 2 hours, अब किजनी होगा इस से एक द यह क्या है एक्स यह क्या है वाई मैंकरте इसे एक्सक्षय देट करें गें इस एक्स टू यह वाई वन और यह क्या है यजो राइट चलिए सुर।OR करते हैं इन्वासलिन फो Czech में क्या होता है x1 y1 is equal to x2 y2 right x1 क्या है हमारे number of speed कितनी है तो कितनी है 60 km per hour और distance यानि कि timing distance हो same रहेगी इसमें क्योंकि destination एक एक ऐसी जगा है जो कि दोनों जगा same है उसकी मतलब कि distance same होंगी दोनों quantity में और हमसे क्या इसमें चीजह इंक्रीज हो रहा है speed इंक्रीज हो रही है तो गंटे लग रहे हैं उसे speed हमने क्या कर दी इंक्रीज कर दी यानिक 80 km 20 km कर दी तो हमसे क्या पुछ रहाया टाइमिंग बुच रहा है यह से कटा यह से कटा यह कटा चीक है 3 divided by 2 hours राइट एक ही वेल्व यानि कि अब यह गया है हमने क्या कर दिया से mix fraction में लिखेंगे तो यानि कि एक घंटा आधा आधा घंटा मतलब 30 मिनट्स यानि कि वन आवर्स 30 मिनट्स उसको लगेंगे अपनी destination पर पहुंचने पर ठीक है पहले कितना लग रहा था टू आवर्स और अब कितना लगेगा एक घंटा 30 मिनट्स ठीक है अपनी destination पर पांचने में पहले कितने दी 60 फिर कितने होई 80 स्वीड क्या होई इंक्रीज होई तो timing क्या हो गया डिक्रीज हो गया ठीक इंवर्स ली पर पॉशन का एक्जमपल है